पूरा देश मानता है हमने देश को महा गोटानों और आतंकी हमलों के खौप से मुक्ति दिलाई है पूरा देश मानता है हमने गरीब और मिडन कास का जीवन बहतर करने का प्यास किया है लेकिन जो लोग सोचते हैं यह बहुत हो गया ऐसा सोचने वालों को मैं एक पुरानी घटना जुरूर बताना चाहूँगा एक बार एक बहुत बड़े नेता मुझे मिले मेरे प्रधान मंत्री पत्क के दूसरे कारकाद पर बोले मोदी जी प्रधान मंत्री बनना बहुत बड़ी बात है अब बन गए आपने इतने दसरतों के संगठ हमका भी काम कर लिया मुख मंत्री के रुप में भी इतना लंबा समय रहे चुके प्रधान मंत्री में भी दूबारा आ गए अब इतना काम पा लिया है अब तो थोड़ा बैठो आराम करो बहुत कर लिया यह उन्होंने मुझे कहा था उनकी वह भावना राजनीती के पुराने अनुभवों से थी लेकिन साथियों हम राजनीती के लिए नहीं राष्ट्रनीती के लिए निकले हैं हम तो छत्रपती सिवाजी महाराज को मानने वाले लोग है जब छत्रपती सिवाजी महाराज का राजा बेजेक हुआ तो उन्होंने यह नहीं किया अब तो छत्रपती बन गए सत्ता मिल गए तो चलो उसका आनंदलो उन्होंने अपना मीशन जारी रखा ऐसे ही उनसे प्रेणा लेकर करके मैं अपने सूक बैभव के लिए जीने वाला व्यक्ति नहीं हूँ मैं बीजेपी सरकार का तीसरा टम सत्ता भोग के लिए नहीं मांग रहा हूँ मैं राश का संकल पर लेकर निकला हुआ वेखती हूँ अगर मैं अपने घर की ही चिंता करता हूँ तो आज करोणों गरीबों के घर नहीं बना पाता हूँ मैं देश के करोणों बच्चों के भविश के लिए जीता हूँ जागता हूँ जूचता रहता हूँ कि देश के करोणों करोणों बहनों बेटियों करोणों गरीबों का सपना ही मोदी का संकल्प है और इस संकल्प की पुर्ति के लिए ही हम सब सेवा भाव से दिन रात एक कर रहे हैं दस वर्सों में हमने जो हासिल किया साथियों वो तो एक पड़ाव मात्र है मंजिल तक पहुंचेने का एक नया विश्वास है अभी हमें देश के लिए कोटी कोटी भारतियों के लिए हर भारतिय का जीवन को बदलने के लिए बहुत कुछ हासिल करने का सपने हैं संकल्प है और उसके लिए बहुत से निरने भी बाकी है